दोस्तों, आज आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ BLDC ceiling fan की दुनिया में जो राजा है, जो सबसे हॉट सेलिंग प्रोडक्ट है, जिसने पूरे इंटरनेट पे धमाल मचा रखा है, पूरी BLDC ceiling fan के फील्ड में जिसने रोला काट रखा है। आज आपके लिए लेकर के आया हूँ Atomberg Renaissance 1200 mm ceiling fan. आज के समय भी ये सभी के दिलों पर राज करता है, सबसे टॉप सेलिंग प्रोडक्ट है। पूरे इंटरनेट पे सबसे ज़्यादा अगर BLDC ceiling fan बिकता है तो इसी कंपनी का बेचता है और यही मॉडल बिकता है। चलिए दोस्तों, इसके बारे में आज आपको हर एक चीज़ बताऊंगा, छोटी से लेके बड़ी, अच्छाइयाँ बुराइयाँ सब कुछ बताऊंगा। और आपको एक चीज़ बताना चाहता हूं कि मुझे इतनी बेबाकी से बोलने की शक्ति आप लोगों ने ही दी है। आप लोग जब मेरे एफिलिएट लिंक से शॉपिंग करते हैं तो मुझे ज़बरदस्त ताकत मिलती है। कोई कंपनी मुझे स्पॉन्सर नहीं करके जो है ख़रीद नहीं सकती है, ठीक है। मेरे मुंह में अपने शब्द कोई भी कंपनी नहीं डलवा सकती। इन सब की जो है जिम्मेदारी आप लोगों की है, ठीक है। आप लोगों ने ही ऐसी मुझे शक्ति दी है। तो मेरी आपसे हाथ जोड़ के विनती है कि जब भी आप इस पंखे को लें तो इस वीडियो को देख करके जो डिस्क्रिप्शन में पहला लिंक है ना, उसी एफिलिएट लिंक से लें। आपको एक भी रुपया एक्स्ट्रा नहीं लगेगा, लेकिन मेरी बहुत बड़ी हेल्प हो जाएगी, मुझे बेबाकी से बोलने में बहुत बड़ी मदद होगी। और इस वीडियो को दबा के करिएगा लाइक, और जहाँ भी हो सके इसको शेयर करिएगा ताकि सभी लोगों को इसके जो है लॉन्ग टर्म रिव्यू पता चल सके। मैं इसको जो है यूज़ कर रहा हूँ पिछले साढ़े तीन साल से, और मेरे पूरे घर में, इसी अकेले घर में दस से ज़्यादा यूनिट लगे हुए हैं। और आपको बताना चाहता हूँ, मैंने जो है अपने दोस्तों को भी रिकमेंड किया, अपनी पर्सनल रिकमेंडेशन पे मैंने अपने दोस्तों को, दो तीन दोस्तों को जो है ये पंखे दिलवाए हैं। सभी ने जो है दो दो यूनिट लिए हैं, ठीक है ना। क्योंकि ये इतना बेहतरीन पंखा ही है ना, तो इसकी जो है बुराइयां हैं, ऐसी बात नहीं है बुराइयां नहीं, वो सब आपको वीडियो में बताऊंगा, लेकिन बुराइयां से ज़्यादा अच्छाइयां हैं, और इसकी जो है अच्छाइयों के आगे इसकी बुराइयां सभी ढक जाती हैं, सीधी बात है, ठीक है। आपको देखिए ब्रांडिंग दिख रही होगी, एक बार फिर से जूम करके दिखाता हूँ, एक बार आपको दिखाई था एटमबर्ग, ठीक है। इतना क्लियर नहीं दिख रहा है, उसके लिए माफ़ करिएगा। और स्टूडियो में नहीं बैठा हुआ हूँ, वहाँ पे जो है चिकनी चुपड़ी बातें बतानी पड़ती हैं, जो नहीं होता है वो भी बताना पड़ता है, ठीक है। हालांकि मैंने ऐसे कभी बताया नहीं है। आज आपको एकदम रॉ एंड रियल एक्सपीरियंस दिखाने जा रहा हूँ। ये देखिए, ये इसके तीन ब्लेड हैं, ये ब्लैक एंड वाइट के कॉम्बिनेशन में जब ये ऐसे घूमता है ना, जो इसका जो है सर्कल बनता है, इसका डायमीटर बारह सौ एम एम होता है, इसी को कहते हैं sweep twelve hundred M M. इसकी जो है सबसे बड़ी कमी यही है, सीधा आपको बताता हूँ, सब कुछ बताते चलूँगा साथ में। ये रिमोट है, ये इंफ्रारेड सेंसर वाला रिमोट है, ठीक है। इसको जब आप बिल्कुल इस पंखे के बिल्कुल ऐसे रखते हैं नीचे, तभी ये सही से ऑप्टिमम काम करता है, ठीक है। अगर आप ऐसे कर देंगे नहीं काम करेगा, ऐसे कर देंगे नहीं काम करेगा, कर देता कभी कभार नहीं करता है, ठीक है। ऐसे भी कर देंगे काम इतने अच्छे से नहीं करता है, ठीक है। अभी तो बिल्कुल इसके नीचे है, अगर यहाँ थोड़ा आ जाऊँ मैं तो ये काम देखिए देखिए आनाकानी करने लगा, ठीक है। यही इसमें समस्या है कि बिल्कुल एकदम सीधा पॉइंट करना पड़ता है रिमोट, तभी ये जो है सही से काम करता है। बात कर लेते हैं इसके पावर कंजम्पशन की। तो जब ये मैंने साढ़े तीन साल पहले लिया था, तब इसका जो है हाईएस्ट पावर कंजम्पशन मात्र 28 वाट था।
कंपनी में कंपनी ने इसमें कुछ जो है डिज़ाइन के चेंज किए। पहले इसमें जो है ब्लैक कलर के परमानेंट मैग्नेट लगे रहते थे, ठीक है, लेकिन अब कंपनी ने इसमें नियोडाइमियम मैग्नेट लगा के दिए हैं, क्योंकि ऐसा था ब्लैक कलर के जो मैग्नेट लगे रहते थे उसमें जो है बहुत लोगों को शिकायत ये आई, मतलब अब इसके जो है आप जानते ही हैं बीसों लाख इसके जो है यूनिट बिके हैं, तो अगर जो है हज़ार दो हज़ार शिकायतें आ रही हैं तो कोई बड़ी समस्या नहीं है, ठीक है ना। लेकिन इतना जो है होता है, फिर भी कंपनी ने अपनी बहुत अच्छी सर्विस दी, मैं तो ऐसा मानता हूँ। तो कंपनी ने इसमें डिज़ाइन वाइज ये चेंज किया है कि जो काले रंग के मैग्नेट रहते थे ना, तो उसके बदले जो है नियोडाइमियम परमानेंट से परमानेंट मैग्नेट से इसको जो है रिप्लेस कर दिया है। बहुत ही अच्छी चीज़ है। इसके अलावा कुछ जो है इसमें ज़्यादा बड़ा चेंज नहीं किया गया है। पहले आप अगर ध्यान से देख सकते हो, ये इसमें जो इसका जो BLDC जो कुछ कंट्रोलर रहता था और AC से DC में कन्वर्ट करने वाला रहता था, इस जो है इस वाले टोपे के नीचे लगा रहता था। ये जो टोपा दिख रहा है आपको, ये आप देख सकते होंगे, ये ये ब्लैक वाला ये ढक्कन है, इसके ऊपर ये है जो यहाँ होता था, ठीक है। अब कंपनी ने इसी में फिट करके दे दिया। इससे ज़्यादा डिज़ाइन में कोई चेंज नहीं है, सब कुछ सेम है, सारे फीचर सेम है। अब बस ये है कि नया वाला जो यूनिट है वो पावर कंजम्पशन में पैंतीस वाट कंज्यूम करता है, ठीक है, बाकी सब कुछ सेम है। वारंटी अभी भी इसकी तीन साल की आती है, और पहले जितने ये पिन कोड पे सर्व करते थे अपनी जो है कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव को, उससे ज़्यादा अब सर्व करने लगे हैं, सब कुछ बढ़ते ही जा रहा है। चलिए दोस्तों, और आपको बताना चाहता हूँ, ये इसका रिमोट है। देखिए उस ज़माने में भी बहुत ही आलीशान, बहुत ही शानदार रिमोट आता था। ये एक, एक छोटा सा इंडिकेटर है, ये पावर ऑन ऑफ स्विच है, बटन मान लीजिए ये एलईडी वाला बटन है, ये स्पीड यहाँ से जो है कम होता है, ये माइनस है, ये स्पीड प्लस है, यहाँ से जो है स्पीड जो है प्लस होती है। ये इसका बूस्ट फंक्शन है, ये इसका जो है timer फंक्शन है, ये स्लीप फंक्शन है। सबके बारे में आपको एक एक करके बताऊंगा, ठीक है। देखिए इसमें टोटल जो है छः स्पीड आती हैं, ठीक है। फाइव प्लस वन मान लीजिए, कंपनी जो है छठी स्पीड को बूस्ट कहती है, उस थोड़ा कहने में थोड़ा फैंसी लगता है, थोड़ा अच्छा भी होता है, ठीक है। और ये देखिए ये timer मोड है, ये जो है एक दो चार छः घंटे के timer मोड के साथ आता है। और ये स्लीप मोड है। इस स्लीप मोड ऐसा होता है कि जब इसको आप इंगेज करते हैं तो चार घंटे के बाद हर घंटे में, हर दो घंटे में ये जो है स्पीड एक नंबर से कम कर देगा, ठीक है, डिक्रीज करता हुआ चलेगा। चलिए दोस्तों और आगे आपको बताता हूँ, इसको ऑन करके दिखाता हूँ। देखिए यहाँ से भी ऑन हो जाता है, यहाँ से भी ऑन हो जाता है। पहले आपको ये पावर ऑन ऑफ वाली बटन से ऑन करके दिखाता हूँ। देखिए ये लास्ट टाइम ये बिल्कुल boost mode पे चल रहा था तो boost mode पे ही ऑन हुआ है। अब इसको स्पीड कम कर देता हूँ, आपको नॉइज़ वगैरह सब कुछ इसका सुनाऊंगा, ठीक है। देखिए ये अब एक नंबर स्पीड पे चल रहा है। नॉर्थ इंडिया में अभी जो है इतनी गर्मी नहीं पड़ती है जो उसको फुल स्पीड पे चलाया जाए, और यहाँ पे सिर्फ शाम से रात के समय में ही जो है पंखा चलाया जाता है, सुबह अभी भी थोड़ी थोड़ी ठंड होती है यहाँ पे, ठीक है ना। अब ये नंबर एक पे चल रहा है, ध्यान से सुनिए, कोई आवाज़ नहीं है, और जो आवाज़ आ रही है वो बाहर कोई अपने पानी से धुलाई कर रहे हैं, सफाई कर रहे हैं, वो आवाज़ है। इसकी सुनिए, कोई आवाज़ नहीं है। अभी देखिएगा इसकी आवाज़ कब आती है, देखिएगा, और वो भी आवाज़ नहीं है, वो बताऊंगा आपको। ये दो दो स्पीड पे चलाया, ठीक है। देखिए ये अब जो आवाज़ आई है ना, देखिए सुनिए ध्यान से, ये एरोडायनेमिक साउंड है। ये जब इसके ब्लेड घूमेंगे ना तो ब्लेड घूम के हवा को काटेंगे तो ये साउंड तो आएगा ही। बस बताना यही चाहता हूँ आपको कि किसी भी तरह का मोटर नॉइज़ नहीं है इसमें। ये दूसरी स्पीड है, ठीक है, ये तीसरी स्पीड है, देख लीजिए, ठीक है, आवाज़ थोड़ी बढ़ गई, एरोडायनेमिक साउंड जो होता है वो थोड़ा बढ़ गया, या नॉइज़ कह लीजिए, ठीक है। ये ये चौथी स्पीड है, ये पांचवी स्पीड है। अब चाहे तो यहाँ से बूस्ट कर सकते हैं, ठीक है, नहीं तो देखिए यहाँ इसको, ये अभी पाँचवीं नंबर स्पीड चल रहा है, अब यहाँ से भी ये बूस्ट हो जाएगा, ठीक है, एक और बार इसको दबा देंगे। लेकिन अब नए वाले रिमोट में ऐसा नहीं होता है। आवाज़ सुन लीजिए सही से, ठीक है, ये एरोडायनेमिक साउंड है और कुछ नहीं है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सबको दिखाइएगा। इससे ज़्यादा डिटेल में आपको रिव्यू कोई भी नहीं बता सकता है। वीडियो बड़ा होने वाला है, पूरा देखिएगा। चलिए इसको बंद करता हूँ, ठीक है, लेकिन एक मिनट के लिए चालू रखता हूँ, थोड़ी चीज़ें आपको और बताता हूँ। देखिए नंबर एक पे कर लूँ तो आवाज़ नहीं आएगी। देखिए ये एलईडी है, इसको आप जो है रात में as a night lamp use कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा इसका शानदार उपयोग है। रात में आपको ये ये बड़ा वाला बल्ब जलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, इसी से काम चल जाता है, ठीक है ना। आपको जो है पर्याप्त लाइट मिलती है, सब कुछ दिखता है रात, रात में। और सबसे अच्छी बात यही है ना कि यही चीज़ सोचिए इंडिकेट भी करके बताता है। और पंखों में, बहुत सारे पंखों में ऐसे फीचर नहीं होते, इंडिकेशन उसमें कुछ नहीं दिया होता है, और यही आपको as a night lamp use में आ जाता है, ठीक है। अब ये मुझे पता नहीं कि एग्जैक्टली ये कितने जो है, कितने वॉट कंज्यूम करता है। मेरे ख्याल से तीन वॉट से ज़्यादा ये सभी एलईडी, ये छः की छः एलईडी तीन वॉट से ज़्यादा कंज्यूम नहीं करती होंगी, ठीक है। ये मेरी खाली स्पेकुलेशन है, इस पर जो है बिल्कुल ब्लाइंड फेथ मत करिएगा, ब्लाइंड ट्रस्ट ना करिएगा। इसको बंद करता हूँ, ठीक है। अब ये ये timer मोड है, इसको इंगेज करने से ये पंखा एक घंटे बाद ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। अब दो घंटे बाद ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। अब देखते जाइएगा, तीन घंटे बाद बंद होगा ऑटोमेटिक। अब ये जो है छः घंटे बाद ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। लेकिन इसको अगर डी इंगेज करना है, डिसएंगेज करना है, तो इसको जो है इस पावर ऑफ वाली बटन को दबा दीजिएगा तो ऑटोमेटिक ये डिसएंगेज हो जाएगा। अब आ जाते हैं ये स्लीप वाले मोड पे। ये देखिए स्लीप मोड एक्टिव हो गया। तो चार घंटे के बाद ऐसा होगा, इसमें हर दो घंटे में, हर दो घंटे बाद एक नंबर से इसकी स्पीड जो है डिक्रीज हो जाएगी, तब तक जब तक ये दूसरी स्पीड पे ना आ जाए, ठीक है। इतनी बातें हैं। कंपनी इसके साथ जो है तीन तीन साल की आज भी वारंटी क्लेम करती है। एक बार का आपको आपको वाक्य बताता हूँ कि एक बार जो है इसमें ऐसा था, जब ये बिल्कुल नया नया आया था तो इसमें थोड़े से आयरन पार्टिकल्स जो है सभी पंखों में कभी कभार हो ही जाते हैं, चाहे कुछ कितनी भी सफाई कर ली जाए, बिल्कुल जैसे बालू के कण नहीं होते हैं उतने ही बराबर जो है इसके इसके जो है आयरन के पार्टिकल्स रह गए थे। तो ये थोड़ी सी आवाज़ किया करता था, बिल्कुल थोड़ी सी, है ना। तो कंपनी ने उसको तुरंत दुरुस्त कर दिया अपना एक एग्जीक्यूटिव भेज करके, ठीक है, अपना एक रिप्रेजेंटेटिव भेज करके। और सबसे अच्छी एटमबर्ग की आज ये भी, आज के समय ये खासियत है कि इसकी सर्विस का कोई मुकाबला नहीं है। हालांकि नई कंपनी है एक तरह से देखा जाए, ज़्यादा इसको समय नहीं हुआ मार्केट ऑपरेशंस करते हुए, लेकिन इसका मुकाबला आज तक किसी ने कर ही नहीं पाया है सर्विस के मामले में।
ठीक है। क्वालिटी के मामले में भी देखिए एकदम बिल्कुल सिंपल है, कोई डिज़ाइन नहीं है, कोई एक्स्ट्रा जो है प्लास्टिक के वेट इसमें नहीं डले हैं, फिर भी देखिए कितना बेहतरीन लगता है चलते हुए, ठीक है। और जब रुक जाए तो देखिए तब भी अच्छा लगता है। बस कमी यही है कि ये इंफ्रारेड रिमोट आज के ज़माने में भी दे रहे हैं, बताओ। अगर ये थोड़ा सा इनोवेशन कर दें, रेडियो फ्रिक्वेंसी रिमोट देने लगे तो इनका क्या बिगड़ जाएगा। देखिए कितना बढ़िया है। और आप यकीन मानिए, अगर जो है आप जो है मिडिल क्लास फैमिली से आते हैं तो जो रिश्तेदार आपके घर पे आएगा एक बार इस पंखे को देख करके आकर्षित ज़रूर होगा और आपसे इस विषय में पूछेगा। तो आप जो है एक जो है मान के चलिए एक जो है हमेशा तारीफ़ के घेरे में बने रहेंगे, ठीक है ना। बात कर लेते हैं इसके प्राइस की। करंटली देखिए इसका प्राइस बढ़ता रहता है, कभी सौ रुपये कम कभी सौ ज़्यादा। पैंतीस सौ से लेकर के अड़तीस सौ रुपये तक के बीच में आपको मिलेगा, थर्टी फाइव हंड्रेड से लेकर के थर्टी एट हंड्रेड के बीच में। कभी कभार सेल में ये आपको थर्टी फोर हंड्रेड का भी मिल सकता है, लेकिन ऐसी सेल बहुत ही रेयरली आती हैं। और मैं, मैं मानता हूँ कि गर्मियों के आगे सेल कुछ नहीं है, ठीक है। ये सब देखते रहिए, गर्मियों के आगे सेल कुछ नहीं है। जब आपको जो है डिस्कम्फर्ट हो तो तब उस समय सेल का इंतजार नहीं करना चाहिए। और मैं आपसे हाथ जोड़ के विनती करता हूँ, जितनी मैंने आपको इसकी बातें बताई हैं ये सब बेबाकी से बताई हैं, और ये मैं इसीलिए बता पाया हूँ कि किसी कंपनी ने मुझे पैसे नहीं दिए, मैं आपके सपोर्ट पे जो है इतनी बेबाकी से बोल पाता हूँ। तो प्लीज़ एफिलिएट लिंक से ही परचेज़ करिएगा, और जो कुछ भी आपको परचेज़ करना हो मेरे इसी एफिलिएट लिंक से परचेज़ करिएगा, ठीक है। मैं दोनों तरह के लिंक दे दूंगा, इस पंखे का भी लिंक दे दूंगा और बाई एनीथिंग का भी लिंक दे दूंगा, ठीक है। प्लीज़ मुझे सपोर्ट ज़रूर करिएगा। और इस वीडियो को फिर से मैं दोबारा विनती करना चाहता हूँ, छोटा क्रिएटर हूँ इसलिए ज़्यादा भी बोलना पड़ता है, आप इसको लाइक करिएगा। और मैं आपसे वादा करता हूँ कि जैसा मैं सुनना चाहता हूँ, जैसे मैं मान के चलिए जब ये मैं पंखा इस वाले को लेने जा रहा था, ठीक है, तो तब उस ज़माने में कोई इतना बताने वाला नहीं था, ठीक है। हालांकि ये प्रोडक्ट, ये यूनिट अच्छा निकला, ठीक है। तो मैं जैसा सुनना चाहता हूँ, जो असलियत सुनना चाहता हूँ, ठीक है, ऐसे ही मैं इस दुनिया को भी सुनाना चाहता हूँ, ठीक है। यही मेरा मोटिव है। लेकिन ये है कि अब इतना जो है बनाने में थोड़ा खर्चा होता है, सब कुछ जो है मेंटेन करना पड़ता है, ठीक है। तो उसके लिए आप मुझे प्लीज़ सपोर्ट ज़रूर करिएगा। और आपको जो भी प्रश्न पूछने हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर प्रश्न पूछिएगा, ठीक है। आज के समय ज़्यादा कुछ इसमें बदला नहीं है, फिर से मैं बताता हूँ। इसमें पहले काले रंग के, करिया रंग के मैग्नेट आते थे, वो अब नहीं रहे हैं। अब उसकी जगह परमानेंट नियोडाइमियम मैग्नेट दिए हैं। परमानेंट वो भी होते थे, ठीक है, लेकिन वो इतने स्ट्रांग नहीं होते थे। नियोडाइमियम मैग्नेट बहुत ही स्ट्रांग होता है, पूरी फुली कॉपर वाइंडिंग के साथ ये मिलता है। और ये जो इसके ब्लेड होते हैं, ये तो सभी कंपनी आजकल एल्यूमिनियम के ही दे रही हैं, तो कुछ खास बात नहीं है। सेफ्टी के लिहाज से कंपनी ने इसमें सबसे अच्छी चीज़ आज के समय ये रखी है, ऐसा वाकई में कोई ऑफर नहीं कर रहा है। इसमें एक जो है आपको सेफ्टी हार्नेस दी जाती है, ठीक है ना। एक आपको स्टील का वायर दिया जाता है जिसको आप जो है ये जो ये टोपा दिख रहा है इतने से में इसमें एक रॉड लगी होती है, ठीक है। ये वाली ये डाउन रॉड ये तो अलग चीज़ है, इतने में एक जो है जो पंखे में रॉड लगी होती है एकदम दिखती है स्टील के रंग की, ठीक है ना। तो उसी में आप जो है इसको अटैच कर सकते हैं और उसमें बांध सकते हैं। हालांकि आज तक कभी भी जो है अभी देखा नहीं गया, कभी न्यूज़ नहीं आई है कि इस पंखे से किसी को किसी भी तरह की हानि पहुंची हो, चोट लगी हो, हादसा हुआ हो, ठीक है। और वाकई में बहुत साइलेंट है, एकदम पीस ऑफ माइंड, सर्विस बहुत अच्छी है। एक बार को आपको जो है इसमें थोड़े पैसे ज़रूर लग जाएंगे, लेकिन मानिए, यकीन मानिए, इससे अच्छा जो है मेरे ख्याल से इस प्राइस रेंज में मार्केट में अभी कोई अगला ऑप्शन नहीं है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और कुछ भी आपको पूछना हो तो ज़रूर पूछिएगा। अभी स्टूडियो में नहीं हूँ, इसके लिए माफ़ी मांगना चाहता हूँ, लेकिन आपको भी अच्छा लगा होगा ना, बिल्कुल मैंने रॉ एंड रियल एक्सपीरियंस दिखाया। और कुछ भी आपको जानना हो तो बताइएगा। और एक चीज़ और देखिए, एक चीज़ मुझे याद आ गई, अभी चट से याद आ गई। मेरे घर में सभी जगह देखिए यही वाले पंखे लगे हैं, तो आपको दिखा देता हूँ, सीधा लाइव दिखाता हूँ। देखिए इस वाले बोर्ड में कोई भी रेगुलेटर नहीं है, ठीक है। इसमें मैंने रेगुलेटर कंप्लीटली पूरे घर में बाईपास कर दिया। जब एक बार रेगुलेटर हटवा दिया है तो आज के बाद जो टेक्नोलॉजी आएगी वो रेगुलेटर काहे लगाएगी? सही बात गलत बात है, है ना। इसलिए मैंने पूरे घर में सभी जगह रेगुलेटर हटा दिए। और इसके पहले मैंने बहुत सारे इस पंखे पे वीडियो बनाई, वो सब आप देखिएगा। ये वीडियो में सब पूरा टूर कराया कि मेरे घर में कितने पंखे लगे हैं, उसको प्लीज़ आप ज़रूर देखिएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों, मिलते हैं किसी और वीडियो में। कोई भी सवाल हो बेहिचक पूछिएगा, कोई समस्या हो, एक वीडियो और लेकर के आने वाला हूँ। ये देखिए बिल्कुल नए जैसा चमक रहा है ना, कहीं भी कोई भी डस्ट एंड डर्ट नहीं है किसी भी तरह की, ठीक है, बिल्कुल नए जैसा चमकता है। तो इसको भी चलने में आसानी होती है। पावर कंजम्पशन इसका अगर इसमें धूल लग जाए तो पावर कंजम्पशन बढ़ जाता है, अभी कोई धूल नहीं है, ठीक है। आपको वीडियो एक बना के दिखाऊंगा जिसमें बताऊंगा कि कैसे इसको आप नए जैसा चमका सकते हैं। चलिए दोस्तों, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए आप आराम से रहिएगा और इम्पल्सिव बाइंग नहीं करिएगा, जो चीज़ की ज़रूरत हो वही खरीदिएगा और मुझे सपोर्ट ज़रूर करिएगा, ठीक है ना। कोई सवाल हो अपना कमेंट पूछिएगा। नमस्ते दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।